हेलो दोस्तों, आप देख रहे हैं अपना Wood work ZK YouTube channel. मेरा नाम है ज़हीर। तो दोस्तों मैं इस वीडियो में लेकर आया हूँ जैसे कि आपको बेड का सोकर लगाना, जो हमारा पंप होता है जिसको चाली भी बोला जाता है, तो उसको आसानी से आप कैसे लगा सकते हैं। जैसे कि मेजरमेंट करने में बड़ी दिक्कत होती है, तो उसका मेजरमेंट हम जब करते हैं तो उसमें बहुत ज़्यादा दिक्कत मिल जाती है और उसमें दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। तो आप आसानी से सीख सकते हैं। इसमें मेजरमेंट करने का तरीका सबसे आसान, सबसे अच्छा तरीका दिखाऊंगा। जैसे कि छः बाई छः का डोर का ढक्कन होता है, जैसे कि एक बेड का जो ढक्कन होता है छः बाई छः का जो किंग साइज होता है बेड, उसको अगर आपको एक ही साइज के हिसाब से उठाना, कितने केजी का लगाना चाहिए, किस क्वालिटी का, किस कंपनी का लगाना चाहिए। इसमें मैं आपको कंपनी का भी इसमें बताऊंगा किस कंपनी का सबसे बेस्ट रहता है और कितने केजी का आपका लगता है इसमें सोकर। तो इसमें लगाने का तरीका और मेजरमेंट करने का तरीका, सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलेगी। आपसे रिक्वेस्ट है कि पूरी वीडियो देखें लास्ट तक, आपको पता चलेगा। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन जरूर दबा दें जिसमें कि नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। दोस्तों वीडियो प्रॉपर देखना, ध्यान से देखना, तभी पूरी जानकारी आपको मिलेगी। तो वीडियो में चलते हैं। जैसे कि दोस्तों आपको लगाना है, जैसे कि एक अपना जो बेड होता है छह बाई छह का जो ढक्कन होता है, तो इसको लगाना कितना केजी, कितना मोटा बोर्ड लगाना चाहिए। इसमें जैसे हम एक ढक्कन बनाते हैं तो इसका लगाने का तरीका इसमें मैं आपको दिखाऊं। जैसे कि आप ये देख रहे हैं, इसको अपना इस तरीके से अपना ये उठ जाता है, तो इसमें कितना बोर्ड भी लगाना चाहिए वो भी मैं आपको इसकी जानकारी दूंगा। और ये जैसे कि हम इसको बॉर्डर बनाते हैं वो कितने साइज का बनाना चाहिए, जैसे कि आपको ये लगाना साइज मेजरमेंट किस तरीके से करना चाहिए, एक आसान तरीका आपको इस वीडियो में मिलेगा किस तरीके से आपको लगाना चाहिए। जैसे कि आपने काफ़ी वीडियो देखे होंगे, उसमें सिर्फ इंची टेप से नापते हैं, लगाते हैं, उससे बहुत ज़्यादा दिक्कत हो जाती है, बहुत ज़्यादा समझ में भी नहीं आता। हम जैसे लगाते हैं तो हम भूल जाते हैं कहाँ पे हमने साइज़ लिया था, किस तरीके से हमने नापा था, तो उसमें काफ़ी दिक्कत आ जाती है। तो आपको मैं आसान तरीका दिखाऊंगा इस वीडियो में। जैसे कि ये लगाना, ये देख रहे हैं इसमें कितने केजी का अपना सोकर लगता है और कितने केजी का लगाना चाहिए इसमें। जैसे कि आपका गद्दे का साइज कितना होता है तो उसमें कितने केजी का लगता है। तो वीडियो प्रॉपर ध्यान से देखना, पूरी जानकारी मैं आपको वीडियो में बताऊंगा, तो वीडियो में ध्यान से देखना। देख रहे हैं दोस्तों, अगर आपको जैसे फिटिंग लगानी है किस तरीके से लगानी चाहिए, स्मार्ट ये अपने इफको कंपनी का आप हाइड्रोलिक लगा सकते हैं। जैसे कि आपको जाली लगानी है तो इसका जो साइज़ है आपका बेड का ढक्कन का, अगर आपका छः बाई छः का है तो आप देख सकते हैं इसमें जैसे कि आपके सोकर हैं, सोकर ये अलग से इसी फिटिंग के साथ आते हैं। इस फिटिंग के अंदर जो बॉक्स है उसमें नहीं निकलते सोकर, अलग से आपको लेने पड़ेंगे। अगर आप ये फिटिंग लेते हो तो ये देख रहे हैं नट बोल्ट भी इसी के साथ आते हैं। जो हमारी फिटिंग होती है इफको कंपनी का, अगर आपको जैसे हाइड्रोलिक लगाना है जो चाली बोला जाता है, ये देख रहे हैं डेढ़ सौ के जी का सोकर, अगर आपका जैसे आठ इंची गद्दे का साइज है हाइट में तो उसमें डेढ़ सौ के जी का लगा सकते हैं। अगर आपका स्लीप वेल के गद्दे हैं तो उसमें ले सकते हैं। अगर आपके जैसे गद्दे का वजन कम है तो उसमें कम भी लगा सकते हैं। ये देख रहे हैं अपना डेढ़ सौ के जी का सोकर होता है। तो इसको लगाने का तरीका, मेजरमेंट करने का तरीका मैं इस वीडियो में आपको दिखाऊंगा किस तरीके से लगाना चाहिए। ये देख रहे हैं अपने इस तरीके से सोकर आते हैं और इसमें डेढ़ सौ के जी वेट उठाने का इसमें जो क्वान्टिटी होती है तो डेढ़ सौ के जी तक उठा लेता है वेट, तो इसमें इतनी वो होती है। तो देख रहे हैं जैसे कि ये आपको खरीदना है कितने का आपको ये मिलेगा। ये बॉक्स के अंदर इस तरीके से बॉक्स आता है। जैसे कि इसकी फिटिंग का साइज़ की बात करें हम तो ये छः बाई छः के ढक्कन में लग जाता है।
तो इसका साइज़ और प्राइस आप देख सकते हैं इसमें, जैसे कि ये प्राइस इसका जो होता है बॉक्स का, जैसे कि सोकर भी आपको लेने, अगर आपको ये फिटिंग लेनी है तो इसका जो प्राइस आएगा आपका कम से कम तीन हज़ार तक आ जाता है। ये देख रहे हैं सोकर का और इसका सब कुछ मिला के, जैसे कि आपको लेना है तो इसमें प्राइस कम ज़्यादा भी होता है, पच्चीस सौ से लेकर पैंतीस सौ तक, तो इसका प्राइस कम ज़्यादा मिल सकता है। मैं एक आपको जो प्राइस के बारे में बता रहा हूँ तो ये प्राइस आपके मार्केट के हिसाब से जो मिलेगा उस हिसाब से आपको ख़रीदना होगा। इफ्को कंपनी का अगर आप जैसे लगाते हैं इसमें, जैसे सोकर बेड में सोकर लगाना और इसको जैसे कि लगाते हैं, इसकी क्वालिटी अच्छी होती है। अगर आपको जैसे लगाना तो ये देख रहे हैं जैसे कि इसमें फिटिंग निकलती है, किस तरीके से निकलती है, ये बॉक्स के अंदर इस प्रकार निकलती है। जो हमारा फ्रेम होता है, फ्रेम ये लगाया जाएगा, किस तरीके से लगाना आपको एक आसान तरीका मैं इस वीडियो में दिखाऊंगा आपको, जैसे कि आपको लगाना। अगर दोस्तों आपको जैसे कि और कुछ जानकारी लेनी है हमारे से, जैसे कि आपको एक कॉन्टैक्ट किस तरीके से पकड़े जावे, जैसे कि हम एक नए ठेकेदार हैं तो किस तरीके से हमें रेट वेट की जानकारी लेनी चाहिए, तो ऐसे वीडियो में बनाने जा रहा हूँ, तो आप देख सकते हैं, उसमें जानकारी ले सकते हैं किस तरीके से आपको ये स्टार्टिंग करनी चाहिए ठेकेदारी की। तो ये देख रहे हैं जैसे कि आपको लगाना किस तरीके से लगाना चाहिए, इसका मैं आपको दिखाऊंगा मेजरमेंट किस तरीके से किया जाता है। ये जो फिटिंग है इफ्को कंपनी के, अगर आप इसको लगाते हो, जैसे कि आपके डोर में जैसे ढक्कन जो होता है बेड का, उसमें वजन ज़्यादा है तो उसको आसानी से उठा सकता है। ये देख रहे हैं अपने फिटिंग मेजरमेंट करने का तरीका, ये ड्राइंग आती है, इसका मेजरमेंट किस तरीके से करें वो मैं आपको एक आसान तरीका दिखाऊंगा, किस तरीके से आप मेजरमेंट करके आप आसानी से लगा सकते हैं। जैसे कि कुछ कारपेंटर भाई हैं, उनको थोड़ी सी दिक्कत ये हो जाती है कि उनको मेजरमेंट किस तरीके से करें, तो वो आसानी से सीख सकते हैं। इस चैनल पर आपको पूरी जानकारी मिलेगी किस तरीके से लगाया जाता है, एक आप हाइड्रोलिक पंप किस तरीके से लगा सकते हैं। तो फिटिंग लगाने का आप मेजरमेंट करने का तरीका आप इस वीडियो में जान सकते हैं किस तरीके से लगाया जाता है। ये साइड में देख रहे हैं आप, जैसे कि हम इस एक बोर्ड और एक्स्ट्रा लगाते हैं, इसलिए लगाते हैं इसमें जैसे कि हम नट बोल्ट लगाते हैं फिटिंग में। नट बोल्ट इसलिए लगाते हैं जिसमें कि आपकी फिटिंग लूज नहीं होनी चाहिए, आगे चल के भविष्य में कभी दिक्कत नहीं आनी चाहिए। जैसे कि आपको कुछ टाइम बाद ऐसा देखा होगा आपने, एक महीने बाद या पंद्रह दिन बाद लूज हो जाती है फिटिंग। तो लिफ्टअप जो है ये जैसे कि आपका ये हाइड्रोलिक है जिसमें कि आपकी चाली भी बोला जाता है, इसको अगर फिटिंग को लगाते हो आप तो इसमें नट बोल्ट लगाना ज़रूरी है। अगर आप स्क्रू लगाते हो तो वो लूज हो जाते हैं क्योंकि प्रेशर डेढ़ सौ के जी का है। आप स्क्रू लगाते हो आप पौने इंची के बोर्ड में तो दिक्कत आ जाती है, पौने इंची में आपको नट बोल्ट कसने हैं और ये अंदर से एक बोल्ट लगाना है। अगर आप इस प्रकार की फिटिंग लगा रहे हैं, ये देख रहे हैं इस तरीके से ये डेढ़ सौ के बोल्ट होते हैं और एक ही सवा इंची लंबे होते हैं। मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप नट बोल्ट ही लगाएं। ये देख रहे हैं अपना इसी प्रकार इसमें होल के हिसाब से ये साइज़ होता है, इसमें आप ले सकते हैं डेढ़ सौ मोटे और एक सवा इंची लंबे। तो ये आपको नट बोल्ट ही लगाने हैं जिसमें कि आपका मजबूती रहेगी। देख रहे हैं इस प्रकार होता है। और ये आप बिना कैप वाले भी ले सकते हैं, जिसमें कैप जो अपना गोलाई में आता है, और अपने ये इस तरीके से भी ले सकते हैं। तो ये देख रहे हैं आपको ड्राइंग इस तरीके से मिला के ऊपर की साइड होता है, इसमें लेफ्ट राइट दोनों साइड की ड्राइंग आती है और आप इस हिसाब से लगा सकते हैं और आपको मिला के ही लगाना। साइज देख रहे हैं आप, जैसे कि मैं मिला के लगा रहा हूँ निशान किस तरीके से हम इसमें ड्रिल करेंगे तो आपको वैसे ही करना। आप इस तरीके से करते हैं तो आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी। इसी प्रकार आपको लगा देने निशान। तो अपना ड्रिल वहीं पे ही करनी है जहाँ पे आपके निशान है। तो आप देख रहे हैं एक जो आपका एक पार्ट होता है उसमें आपके आठ नट बोल्ट लगेंगे, एक इंची एक इंची या सवा इंची के नट बोल्ट ले सकते हैं, उनको लगा सकते हैं। तो इसी तरीके से आपको ये सुराख करने हैं और इसमें टाइट कर देने हैं। इसी तरीके से जैसे मैं आपको दिखा रहा हूँ ड्राइंग के हिसाब से, ड्राइंग के हिसाब से इसकी जो लंबाई हो जाती है, जैसे हम इस साइड की जो बोर्ड लगाते हैं तो ये आपका तैंतीस इंची लंबा हो जाता है। तो ये देख रहे हैं इस तरीके से आपको सुराख करने हैं, सुराख आपको वहीं पे ही करने हैं और इसमें फिर नट बोल्ट आपको लगाना। देख रहे हैं जैसे कि ज़्यादा लूज भी नहीं होना चाहिए, इस तरीके से उसी हिसाब से जितना मोटा आपका बोल्ट की मोटाई है उसी तरीके से आपका वेट होना चाहिए, उतना ही मोटा। तो ये आपको गलाना। इसमें जैसे कि हम स्क्रू लगाते हैं, स्क्रू में ऐसा होता है कि हम जैसे कि ऊपर नीचे डोर को उठाते हैं, ये देख रहे हैं मैं इसमें मिला के दिखा देता हूँ आपको, जैसे कि हमारे जैसे नट बोल्ट का हमने सुराख जो किया है वो बराबर है, परफेक्ट है या नहीं है। तो आप देख रहे हैं इसी तरीके से आपको ऊपर की साइड आपको इस तरीके से मिलाना। तो इसमें साइज़ मेजरमेंट करने का भी तरीका इसमें उन्होंने दिया है ड्राइंग में। अगर आप इससे लगाते हो तो इससे आपका ये हमारा राइट हैंड का है और हमारा जैसे जो लेफ्ट हैंड का वो दूसरा, ये राइट हैंड का हो गया। तो इसमें आपने जो ड्राइंग दिया वो उसी तरीके से दिया जितना अपना साइज लगना चाहिए। कुछ कारपेंटर भाई हैं तो वो इंची टेप से नापते हैं तो उनमें थोड़ी सी दिक्कत हो जाती है। इस फिटिंग के साथ आपको ड्राइंग मिलेगी। ये हमारे को जैसे हेड ये अपना बराबर करना जिसमें कि अंदर गुर्जिश करके लगाना पड़ेगा। तो जैसे कि हम स्क्रू लगाते हैं, स्क्रू में क्या होता है कि हम जैसे वजन से वजन होता है ढक्कन पे उठाते हैं उठाते हैं, तो उसमें कुछ कारपेंटर भाई ऐसे होते हैं कि वो पौने इंची में ही टाइट कर देते हैं, तो वो लूज़ हो जाता है, आगे चलकर दिक्कत आती है। तो उसमें आपको दिक्कत आएगी। अगर आप नट बोल्ट लगा देते हो तो कोई दिक्कत नहीं आती है। इस प्रकार से आपको टाइट करने जो अपना प्लान हो जाना चाहिए, जिसमें कि दूसरे बोर्ड में हम जैसा इसको लगाएंगे तो वो अड़ना नहीं चाहिए। इस तरीके से आपको ये प्रॉपर टाइट करना। स्क्रू आपका जैसे हेड होता है, क्योंकि उसमें जो मोटाई है वो नट बोल्ट के हिसाब से उन्होंने मोटाई का साइज़ दिया है और उसमें आपको दिक्कत नहीं होगी। तो इस तरीके से आप देख रहे हैं ये बराबर करना आपको इस प्रकार लगाना है और ये अपने नट बोल्ट पूरे ही लगाने, आपको कम नहीं लगाने। तो स्क्रू लूज़ हो जाता है, जैसे कि हम पौने इंची में कस देते हैं तो उसके लिए कम से कम डेढ़ इंची जगह होनी चाहिए। जो हम स्क्रू लगाते हैं डेढ़ इंची के आर पार होना चाहिए। इस तरीके से उसमें हम स्क्रू लगा सकते हैं। तो स्क्रू हमारा प्रॉपर टाइट भी होना चाहिए। अगर वो लूज़ रहता है, जैसे कि उसका हेड जो होता है हेड बड़ा होना चाहिए, और जैसे स्क्रू का जो साइज़ है जितना इसमें पत्ती में साइज़ दिया उतना मोटा भी स्क्रू होना चाहिए। अगर उससे लूज़ रहेगा तो वो हिलेगा, तो उसमें लूजिंग आएगी और उसमें आगे चलकर दिक्कत होती रहेगी। ये देख रहे हैं आपको नट बोल्ट इस तरीके से टाइट करने हैं। जैसे कि हमारी कमानी है, जैसे ये कमानी है, इसको चाली भी बोला जाता है कुछ जगह, तो इसमें कमानी में इस तरीके से आपको नट बोल्ट कसने हैं। और इसमें एक फ़ायदा ये रहता है, जैसे कि हम लगा देते हैं, इसमें आपको कितना हटा के लगाना कितना नहीं लगाना वो भी मैं मेजरमेंट करके दिखाऊंगा आपको कितनी दूरी पे लगाती है। जैसे कि आपकी ड्राइंग नहीं निकलती, ये आपके पास जो पीस आता है वो खुला हुआ जाता है, तो उसको किस तरीके से मेजरमेंट कर सकते हैं। तो ये देख रहे हैं इस तरीके से ये अपना कमानी लग जाती है इसमें। और आपको सोकर खोल के ही लगा, इसमें सोकर पहले कसना नहीं है, जो पंप होता है उसको पहले नहीं कसना, आपको बाद में कसना। इस प्रकार आपको फिट करके लगा के देखना और अपना टाइट कर देना, जिसमें कि आपका अगर कमानी में सोकर लगा होता है, जो पंप होता है, तो वो ऐसा होता है जैसे थोड़ा सा उठा वो चोट भी मार सकता है। तो इन चीज़ों का ध्यान रखें ज़रूर।
जैसे कि दोस्तों आप देख रहे हैं, इसमें मैं जो दिखा रहा हूँ आपको किस तरीके से मेजरमेंट, अगर आपको जैसे कि हमारे जो टूल्स होते हैं, टूल्सों की अगर वीडियो देखनी है तो मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं कि मैं टूल्सों की वीडियो बनाने वाला हूं। जैसे कि हमारे औजार होते हैं तो उसके बारे में भी जानकारी दूंगा, कौन सा औजार आपको खरीदना चाहिए, कौन से की औजार की ज़्यादा ज़रूरत पड़ जाती है और कौन सा सस्ता सस्ता सबसे मेन मकसद होता है हमारे को क्वालिटी वाइज अच्छी मिलनी चाहिए और हमारे प्राइस में भी आना चाहिए। जैसे कि आपने देखा कुछ प्राइस ज़्यादा बताते और वो क्वालिटी उससे भी अच्छी, जैसे कि हम किसी कंपनी का औजार लेते हैं तो वैसी सेम क्वालिटी आनी चाहिए, उससे अच्छी क्वालिटी मिल जाए और कम रेट में मिल जाए तो वो औजार की हमें जानकारी होनी चाहिए। तो मैं उसका भी वीडियो बनाने वाला हूँ, तो उसमें देख सकते हैं। ये देख रहे हैं अपना, इनमें बार्सल लगा के आपको नट बोल्ट कसने हैं। जो हमारे जो ढिबरी होती है, ढिबरी बोलते हैं, नट बोलते हैं, अपनी अपनी भाषा में जिस तरीके से बोलते हो, मैं हमारी भाषा में नट बोल्ट बोलते हैं। तो आप इस तरीके से देख सकते हैं, इससे आसानी से लगा सकते हैं। अगर आपको नहीं आता लगाना तो इस वीडियो में देख के आसानी से लगा सकते हैं। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन ज़रूर दबा दें जिसमें कि नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। ये देख रहे हैं, इस तरीके से आपको टाइट करना। अगर आपके पास चाबी है, चाबी से कर सकते हैं, कुछ अगर चाबी नहीं है तो आपने जम्बूर से भी कर सकते हैं या प्लास से कर सकते हैं। तो ज़रूरी नहीं है कि आपको चाबी से ही कसना, हमारे पास ज़्यादातर तो जम्बूड़ होता ही है, चाबी नहीं होती है तो उस तरह टाइट कर सकते हैं। तो ये देख रहे हैं, ये अपना जैसे हमने होल किया है तो थोड़ा टेढ़ा है तो उसको सही तरीके से अपना होल करके नट बोल्ट कसना, आपको ज़बरदस्ती नहीं करना। तो ये देख रहे हैं साइज़ परफेक्ट होना चाहिए। और दूसरी साइड का भी हमारा, जैसे कि हमने दोनों में इसमें सुराख कर लिए हैं, अब इसको हम टाइट करके दिखाएंगे। जैसे कि आपको नट बोल्ट लगाने सही तरीके से टाइट करने, तो इसमें पीछे से कितना हटाना चाहिए, ऊपर से कितना नीचा करना चाहिए, ये भी अपना मेजरमेंट होना चाहिए। और बक्से का साइज़, ढक्कन का साइज़ कितना होना चाहिए, कितना ऊपर से लगाना चाहिए, नीचे से लगाना चाहिए। जैसे कि हम अंदर भी लगा देते हैं बक्सों के, तो मैंने वैसे वीडियो भी बना रखे हैं। जैसे कि आपको तीन बाई छः का डोर से लगाना चाहिए, तीन बाई छः का ढक्कन लगाना, तो उसमें आपकी चाली किस तरीके से लगाई जाएगी ये सोकर, तो उसका भी मैं वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। अगर आपको अंदर चलाना बक्से के, हमारा पूरा ढक्कन छः बाई छः का, तो उसका भी मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। अगर आपको जैसे नहीं है, जैसे कि आपने देखा होगा कि डोर हम लगा तो देते हैं जिसमें ये सोकर नहीं लगाते हैं, आपने देखा होगा वो सिर में लग जाता है। जैसे कि हम सामान निकाल दें बेड के अंदर से, तो वो ऐसा होता है कि उसका जो हम एक रोक लगाते हैं, जैसे कि एक लकड़ी का इस्तेमाल करते हैं, तो वो हट जाती है, वो सिर में लग जाता है। आपने देखा होगा काफ़ी जगह ये दिक्कत आई है, क्योंकि वो निकल जाता, हट जाता, हाथ लग जाता, तब गिर जाता, तो वो चोट लगने के चांस रहते हैं। इसमें ऐसी कोई दिक्कत नहीं है। ऊपर उठाने के बाद अपना जितना सामान निकाल निकालो, उसके बाद इसको दबाना पड़ेगा तब बंद होगा। ये देख रहे हैं, इस तरीके से आपको सवा सात इंची, इस तरीके से आठ इंची जो हमारा नट बोल्ट है, और पत्ती का सवा सात इंची। मैं दिखाता हूँ ड्राइंग में, ड्राइंग के हिसाब से आपको लगाना। ये देख रहे हैं अपना, जैसे कि हमारा 210 एम एम है तो 210 एम एम ये सुराख का आपको साइज़ नापना है। और अपने जैसे साइज़ ये तो जो साइज़ आता है पत्ती में उस तरीके से उन्होंने दिखा रखा है। और ऊपर से जो हाइट रखनी है आपको हमारे 100 एम एम के हिसाब से, स्क्रू का जो सेंटर होता है उस तरीके से लगाना। आगे की साइड आप देख सकते हैं तो अपना पचास एम एम, तो इस तरीके से सेंटर आपको बनाना। अब इसका बीच का डिफरेंट जैसे कि आपको नापना है तो स्क्रू से नापना अपना, ये देख रहे हैं इस तरीके से चार सौ दो एम एम इस तरीके से आता है। जैसे कि आपका चार सौ दो है, जितना भी है आप इस तरीके से ड्राइंग के हिसाब से लगा सकते हैं, जैसे ड्राइंग में ड्राइंग का साइज़ के हिसाब से। तो ये अभी हम स्क्रू लगाएंगे, इसमें स्क्रू हमारे जो बोर्ड में लगेंगे आमने सामने दोनों में लगेंगे, तो उसमें लूजिंग नहीं होती है, तो वो सही तरीके से टाइट हो जाता है। तो वो लगाने आपको ये ज़रूर है, ज़रूरी है आपको बोर्ड लगा के ही नट बोल्ट कसने। जैसे कि कुछ कारपेंटर भाई, जैसे कि कुछ दिक्कत आ जाती है चेंज करना, आपको रिपेयरिंग करना, कभी दिक्कत भविष्य में आ जाती है तो उसको रिपेयर कर सकते हैं, क्योंकि अंदर से स्क्रू लगे हुए होते हैं। तो इसको हटाकर दूसरा भी पार्ट लगा सकते हैं, क्योंकि इसमें बड़े छोटे साइज़ आते रहते हैं। जो कमानी सोकर होता है इफ्को में आपको यही साइज़ मिलेगा, इसी तरीके की इनकी फिटिंग है। तो ये देख रहे हैं इसमें इस तरीके से आपने नट बोल्ट कसने। दूसरा अगर पेयर है आपके पास तो दोनों पेयर को इस तरीके से ही कसना। हमने पहले एक साइड का लगा लिया, ये अपना राइट हैंड का है, लेफ्ट हैंड का हम लगा चुके हैं। तो ऐसे ही आपको टाइट करना, इसमें स्क्रू आपको टाइट कर देने जो हमारे नट बोल्ट इसमें है। इसके बाद मैं स्क्रू भी टाइट करके दिखाऊंगा आपको किस तरीके से लगाने, क्योंकि हमारा अभी इसमें लैमिनेट लगेगा। जो हम लगा रहे हैं ये बोर्ड की पट्टियाँ जो लगा रहे हैं, बोर्ड के पीस लगा रहे हैं, इन पर लैमिनेट लगेगा। तो हम पहले स्क्रू कर इसमें चला के दिखाते हैं आपको किस तरीके से सोकर लगाया जाता है, किस तरीके से आपको लगाना। इसमें स्क्रू इस तरीके से आपको टाइट करने हैं। अपना जो ड्रिल है, ड्रिल में बिट बांध के बनेट का जो बिट होता है उससे ड्रिल करके उसके बाद, क्योंकि इसमें एच डी एम आर में बहुत टाइट फेस कसते हैं, टूट जाते हैं, तो ड्रिल करके ही कसे जाते हैं इसमें, क्योंकि ये ज़्यादा हार्ड होता है। तो ये देख रहे हैं इस तरीके से आपको लगाना और इसमें अपने टाइट कर देना है स्क्रू। इसके अंदर एच डी एम आर के अंदर एक खासियत है, आपका दीमक प्रूफ वाटर प्रूफ हो जाता है। बोर्ड जो अब आ रहे हैं तो इसमें इन्होंने दे दिया इस तरीके से। आप देख रहे हैं स्क्रू आपको एक इंची या सवा इंची का लगाना, तो आपके मोटाई के हिसाब से सवा इंची, अगर आपका जैसे पौने इंची बोर्ड है तो सवा इंची का सवा इंची का पेज लगा सकते हैं, डेढ़ इंची का पार होने का चांस रहता है, क्योंकि गुर्जिश करते हैं हम थोड़ा अंदर जाता है स्क्रू। इस तरीके से आप देख रहे हैं शोकर ऐसा लगाना आपको, शोकर जो लगाना आपको ये देख रहे हैं डेढ़ सौ के जी का लगाना। अगर आपके आठ इंच का गद्दा होता है तो उसमें डेढ़ सौ के जी, अगर आपका जैसे गद्दा ज़्यादा, ये देख रहे हैं पीछे से जो हटाना आपको तीन इंची इस तरीके से हटता है। अगर आपका बंद होने के बाद ऐसा लगता है तो ड्राइंग के हिसाब से लगाना आपको। बिना ड्राइंग का भी मैं आपको दिखा दूंगा, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां से आप देख सकते हैं बिना ड्राइंग के भी आप कैसा लगा सकते हैं। मैंने ज़्यादातर जो फिटिंग लगाई है बेड में, ये ढक्कन उठाने वाली इप्को की लगाई है। अगर आपको जैसे कि इसमें जो लगाई है, मैं दूसरा भी दिखा दूंगा आपको किस कंपनी का हम लगाते हैं, उसका अगली वीडियो में बात करेंगे। तो ये देख रहे हैं इस तरीके से ये लग जाता है। इसके बाद आपको ढक्कन का जो अपना रख के लगाना है और अंदर से निशान लेने।
तो आपको पत्ती भी नापनी है। पत्ती हमारी जैसे पीछे की साइड जितनी हटी हुई है उतनी ही आगे से हटानी होगी। ये देख रहे हैं, जैसे कि पैंतीस एम एम है तो आगे से भी पैंतीस एम एम आना चाहिए साइज। साइज प्रॉपर होना चाहिए, नहीं तो इसमें जैसे कि हम लगा देते, टेढ़ा लगा देते तो उसमें दिक्कत आती है। देख रहे हैं, इसको अगर आपको ये आगे से दब रहा तो उसमें एक फर्मा बना के एक अपना जैसे पैकिंग लगा के इस तरीके से ये अपने डबल बोर्ड करके, जैसे पैंतीस एम एम हो गया तो पैंतीस एम एम ही लगाना आपको। जैसे सवा इंची हो गया तो सवा इंची का जो हमारा पैंतीस से ज़्यादा हो जाता है तो इस तरीके से आप देख रहे हैं, जैसे वो तीस एम एम हो जाता है सवा इंची तो उसको तीस इंच एम एम लगा सकते हैं। जैसे पीछे जितना साइज है उतना ही आगे से होना चाहिए। जैसे कि हम इसमें नट बोल्ट लगाते हैं तो इस नीचे से हम ड्रिल करेंगे। सबसे आसान तरीका है, तो इस तरीके से आप ड्रिल कर सकते हैं। तो ये देख रहे हैं, ये हमारा, अब इसके ऊपर हम ढक्कन रखेंगे एक जना इसके अंदर। अगर आपके बॉक्स के अंदर स्पेस है, अंदर एक आदमी लेट के अगर वो इसमें ड्रिल चला सकता है, इतना स्पेस है तभी करना आप इस काम को, नहीं तो मत करना। ऊपर से मेजरमेंट करने का तरीका मैंने दूसरे वीडियो में दिखा रखा है, वो उसमें इंची टेप से नाप के आप किस तरीके से मेजरमेंट कर सकते हैं। तो इन चीज़ों का ध्यान रखना ज़रूरी है, क्योंकि इसमें बॉक्स में इतना गैप होना चाहिए और आपका जो बॉक्स का ढक्कन है वो बड़ा होना चाहिए, जो बॉक्स है बाहर की साइड निकला हुआ होना चाहिए दोनों साइड में। तो ये देख रहे हैं, इस तरीके से आपको रखना है और एक जने को अंदर लिटा देना है आपको, और उसके उसको हाथ में ड्रिल देना आपको। जितना ड्रिल का जो बिट है, आप जितने हिसाब से, जितना होल है, जितने मोटे बोल्ट हैं, उस तरीके से आपको बिट उसको लगा के दे देना। ये हमारा आठ एम एम का बिट है, आठ दस एम एम का आप लगा सकते हैं। इस समय आठ दस एम एम के बोल्ट लगाए जाते हैं ढक्कन में, वो मोटे साइज़ में होते हैं, थोड़े लंबे भी होते हैं, मोटे साइज़ में होते हैं। इस तरीके से आप देख रहे हैं। तो ये आपको यहाँ पे अपना ड्रिल करना, पीछे वाले को छोड़कर अगले वाले में सुराख में करना, जो बैक साइड में हो जाता है, क्योंकि पीछे की साइड हमारा इतनी ज़रूरी नहीं है कि पीछे की साइड से थोड़ा एक फुट अंदर रहेगा तो उससे मजबूती ज़्यादा बनी रहेगी। तो आप इस तरीके से आप लगा सकते हैं और अपना देख सकते हैं। इसमें मैं हम ड्रिल, इसमें एडजस्ट लेवल होता है आगे पीछे करने का। अगर पीछे वाले में करते हैं उसमें एडजस्ट लेवल नहीं होता, तो आगे की साइड वाले में ही करना आपको, क्योंकि इसमें आगे पीछे हम ढक्कन को कर सकते हैं। फिर उसके बाद आपको आगे वाले में करना है, जो आगे की साइड है, जो हमारा सबसे आगे है, इसमें आपने देखा ये पैकिंग लगा के इस तरीके से आपको करना है। तो इन चीज़ों का ध्यान रखना ज़रूरी है, क्योंकि मैं बाहर से आपको दिखा नहीं सकता, क्योंकि एक ही कैमरे से वीडियो बनने आए, ये अंदर से बना रहे हैं। तो इस तरीके से मैंने आपको अंदर का भी दिखा दिया। बहुत सी वीडियो में देखा होगा आपने, नहीं मिला होगा आपको देखने का अंदर से भी किस तरीके से हम ड्रिल करते हैं, कैसे लगाते हैं, निशान किस तरीके से लेना चाहिए। ये सबसे आसान तरीका आपने देखा। इसमें थोड़ा टाइम तो लगा वीडियो बनाने में, मगर इससे अच्छा आपको नहीं मिलेगा कहीं भी आइडिया। आप देख रहे हैं। फिर उसके बाद अपने जैसे कि आपके इसमें एक साइड में तीन नट बोल्ट लगेंगे, एक साइड में तीन नट बोल्ट हो गए तो छः नट बोल्ट पैकिंग के साथ ही आते हैं, जो हमारा सामान आता है, जो हमारी फिटिंग आती है। देख रहे हैं इस तरीके से डेढ़ इंची हमने हटाया पीछे से, तो आगे से भी डेढ़ इंची हटा के लगाना अपना। ये देख रहे हैं इस तरीके से आपको, क्योंकि हमने पहले मेजरमेंट कर लिया था ऊपर की साइड से, उसके बाद ही हमने ड्रिल करने का मौका दिया था अंदर जो हमारा एक बंदा है उसको। तो ऐसा आपको ये साइज नाप कर तभी उनको बोलना है ना भी अब ड्रिल कर सकते हो आप। तो इन चीज़ों को ध्यान रखें।
तो साइज़ मेज़रमेंट वो सारा कुछ जानकारी आपको होनी चाहिए, तभी आप इसको लगा सकते हैं। अगर आपको नहीं नॉलेज है तो आप इस वीडियो में आसानी से लगा सकते हैं। जिन भाइयों को नहीं आता, ये देख रहे हैं नीचे ड्रिल जो लड़का कर रहा है तो उसमें आपको बाहर इस तरीके से फिट निकल जाता है। तो इसमें आप देख सकते हैं मेज़रमेंट ऐसे नाप भी सकते हैं। इसका मैंने वीडियो ऑलरेडी बना रखा है, जो पहला वाला वीडियो हमारा, इसमें ऑलरेडी मैंने जानकारी दे रखी है। उसमें आप ये देख रहे हैं ये नट बोल्ट इसी के साथ आते हैं जो फिटिंग आती है। तो ये नट बोल्ट आपको अलग से नहीं मिलेंगे, क्योंकि ये इसका जो कैप होता है ऊपर से प्लेन होता है, गद्दे में अड़ेगा नहीं, गद्दे में फटने का चांस खत्म हो जाते हैं, जिससे आप देख रहे हैं बिल्कुल चांसेस जीरो हो जाता है। तो इसमें ये अंदर ढक्कन में प्लेन हो जाता है। ये मैंने फर्स्ट टाइम बनाया इस तरीके से ढक्कन, जैसे कि आप देख रहे हैं छः बाई छः का, क्योंकि हम जो बनाते हैं बक्से के अंदर वाला बनाते हैं जिसमें कि आपका सामान किस तरीके से रखना चाहिए। तो ये भी आपका आसान जो अपने ढक्कन बनाया हमने, सिंगल ढक्कन इसलिए बनाया, ये पौन इंची के बोर्ड में बनाया हमने। पौन इंची का बोर्ड आपको लगाना है तो ये डबल हमने पताम बना के जब बनाया तो जगह कम है आपकी तो दूसरे भाग में बना सकते हैं, जिसमें कि आप पट्टी लगा सकते हैं नीचे से, जो हमारे चारों तरफ से बॉर्डर घुमाया जाता है, तो उससे भी आप बना सकते हैं। अगर आपका चेंज करने का हिसाब है तो उस तरीके से भी अपना एक, जैसे कि आप रेंट के मकान में रहते हो उसमें भी आप अपना ढक्कन बना सकते हैं हाइड्रोलिक वाला। तो उसके लिए आपको बीच में एक पट्टी लगानी पड़ेगी। इसमें हमने पूरा ढक्कन इसलिए बनाया, इसमें सनमाइका लगाई है और ये देखने अपने नट बोल्ट में स्क्रू अपने जैसे नट बोल्ट आते हैं स्क्रू बोल्टों के साथ इसी में बाहर चलाते हैं, तो ये अपने हमने अंदर से कस देंगे, ऊपर से इस तरीके से लगा देंगे। हमारा भी जो लड़का जो सुराख कर रहा था वो अंदर ही है, इस तरीके से आपको टाइट करना है। तो इसमें ये खासियत है, मैं बता देता हूँ आपको, जैसे कि आपने ये ढक्कन देखा, इसमें ज्वाइंट नहीं है और हमने दोनों तरफ से लैमिनेट लगा रखा अंदर बाहर से। आप देख रहे हैं अंदर से भी लैमिनेट है, आप देख सकते हैं इसमें बाहर से भी इसमें लैमिनेट है। तो इसमें हमने पताम बना के बनाया, ज्वाइंट लगाया। ज्वाइंट आपको इस तरीके से लगाना और बीच में आपको सपोर्ट देनी है। हमने छः बाई छः का पूरा बॉक्स नहीं बनाया, इसमें बीच में इसलिए सपोर्ट दिया। ये हमारा जैसे कि हम इसको चेंज कर सकते हैं दूसरी जगह, तो इसको खोल के भी चेंज कर सकते हैं। बाकी ढक्कन आपका छः बाई छः का ही रहेगा इसमें। अगर आप लैमिनेट में ज्वाइंट देना चाहते हो बीच में तो उसके लिए आपको सपोर्ट लगानी पड़ेगी, तो वैसा भी बना सकते हैं। तो ये हमारा अलग था, उसमें दूसरे जो हम वीडियो का मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दूंगा, उसमें दूसरा तरीका है, उसमें किस तरीके से बनाना है उस तरीके से भी बना सकते हैं। तो ये देख रहे हैं ये फिट हो चुका है, इस तरीके से आप लगा सकते हैं। अब इसमें हमारे को क्या करना है, सोकर लगाने, इसमें सोकर टाइट करने, ये नट बोल्ट आपको टाइट कर देने हैं, क्योंकि हमारा भी बाकी काम है लैमिनेट लगने का। इसमें जो साइड में जिसमें कि हमने अपना जाल लगाया, जैसे कि आप देख रहे हैं ये अपनी चाली लगाई है, तो इसमें जो कमाने की जगह है यहाँ पर हमारा अभी लैमिनेट लगेगा, तो इसलिए हमने अभी पूरे स्क्रू टाइट नहीं करें। तो इस तरीके से आप टाइट कर सकते हैं। ये देख रहे हैं अपना सोकर आपको जो लगाना है इस प्रकार लगाना है। सोकर आप देख सकते हैं, अगर आपके गद्दे का वजन ज़्यादा है तो आप 200 केजी वाला भी सोकर इस्तेमाल कर सकते हैं वेट के हिसाब से। ये आपको फिटिंग के साथ मिलेंगे, इसका अलग से पे कुछ नहीं करना आपको। तो आपको जो फिटिंग खरीदनी है इसका डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, वहाँ से भी खरीद सकते हैं। अगर आप मेरे से लेना चाहते हैं तो मैं आपको तीन हज़ार से पच्चीस सौ के बीच में जो भी समथिंग जो प्राइस होगा वो आपको मैं दे सकता हूँ। अगर आपको जैसे लेना है, मेरे से ख़रीदना है तो आप मेरे से भी ख़रीद सकते हैं। बाकी मैंने नंबर दे रखा तो कांटेक्ट करके पूछ सकते हैं, किसी आपको जानकारी लें किसी चीज़ के बारे में। अगर आपको फिटिंग चाहिए, कैसे मिलेगी, किस तरीके से मिलेगी, सस्ती फिटिंग दिला सकता हूँ आपको, अच्छे क्वालिटी वाली। तो ये देख रहे हैं इस तरीके से आपको भी फिट करना है। हमने लेफ्ट हैंड का भी करते हैं, आप राइट हैंड का सॉकर फिट कर रहे हैं। ये आपको जो बोल्ट लगाने देख रहे हैं इस तरीके से होते हैं। आगे की साइड से गोलाई होती है, अंदर की साइड से प्लान होता है। तो इसमें भी बोल्ट में भी टाइट करने का अलग अलग इसमें डिज़ाइन होता है। ये देख रहे हैं इस तरीके से आपको लगाना, ये अपना फिट कर देना। इसके बाद मैं आपको दिखाऊंगा इसको पीछे से कितना गैप है, गैप कितना रखना चाहिए। और एक चीज़ और रख, आपको ध्यान रखनी है, ढक्कन बनाते समय पीछे एक पट्टी लगानी है आपको पौन इंची की, एक इंची चौड़ी, जिसमें कि आपका गद्दा पीछे की साइड गिरा नहीं। गद्दे का वजन काफ़ी हो जाता है, वो पीछे को सरकता है, तो पीछे सपोर्ट अच्छी देनी है आपको, जिसमें कि वो सरका नहीं। इस तरीके से आप देख रहे हैं आपको ऐसा बनाना है ये और अपना टाइट कर देना है। ये हमने टाइट कर दिया है। इसमें जैसे कि आपको टाइट करना है इस तरीके से ही टाइट करना है आपको, और आप इसमें दे सकते हैं। ये इस टाइम सोकर लग चुका है। मैं पीछे से भी गैप दिखा देता हूँ आपको कितना गैप रखना चाहिए आपको और किस तरीके से इसको बनाना चाहिए। ये देख सकते हैं साइडों से और पीछे की साइड से कितना गैप रखना है, और आप इस हिसाब से रख सकते हैं गैप। ये अपना बाहर से आपको उठाने के लिए इस तरीके से ये आराम से उठ गया, और इसमें जितना वजन आएगा उसके बाद भी आराम से उठेगा। ये देख रहे हैं पीछे से हमने गैप इसमें जो दिया है डेढ़ दो सूत का दिया है, और पीछे भी हमने एक पट्टी लगा रखी है जिसमें कि आपका गद्दा पीछे की साइड गिरेगा नहीं, खिसकेगा नहीं, क्योंकि लैमिनेट लगा हुआ ज़्यादा इस पर चिकना हो गया है, तो इस वजह से इस चीज़ों का ध्यान रखना ज़रूरी है। इस तरीके से पीछे से एक पट्टी लगानी पड़ेगी आपको। अगर आप hydraulic pump लगाते हो, सोकर लगाते हो या चाली भी लगाते हो तो उसमें इन चीज़ों का ध्यान रखना ज़रूरी है। मैं दिखाता हूँ इसमें कितना वेट ये ले सकता है। इसमें कम से कम आपका जो गद्दे का वेट है सत्तर से अस्सी के जी तक आप ले सकते हैं, और उसमें आराम से ये ऊपर को उठा कर रखेगा। ये देख रहे हैं आप इस तरीके से।
जैसे कि दोस्तों आपने देखा ये इसका जैसे हमने डोर का इसका फिटिंग किया किस तरीके से करी है। अगर आपको और भी वीडियो देखना है, जैसे कि आपको जैसे कि ये लगाना, मैंने एक तरीके में उसमें एक जो वीडियो बनाया था, पहले जो वीडियो बनाया था उसमें मैंने मेजरमेंट करके दिखाया था किस तरीके से मेजरमेंट करना चाहिए, इंची टेप से आपको दिखाया था। तो उसमें जो हमारे कारपेंटर भाई हैं, कारपेंटर भाइयों को बहुत ज़्यादा दिक्कत हुई है कि उसमें साइज़ जो नापते हैं, मेजरमेंट जो करते हैं उसमें भूल जाते हैं। इसमें मैंने जो आपको दिखाया ड्राइंग से दिखाया किस तरीके से दिखाया। तो उम्मीद है दोस्तों आपको ये वीडियो अच्छा लगा। अच्छा लगा तो लाइक करें, अगर अच्छा लगा डिसलाइक दे सकते हैं। अच्छे अच्छे वीडियो बनाते रहते हैं। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलेंगे आपसे। आप अपना रखिए ख्याल। Thank you friend. और भी वीडियो है, वीडियो देख सकते हैं, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है।